Egg quality improve करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? क्या हम डाइट में कुछ चेंजेस कर सकते हैं या फिर कहीं कुछ ऐसा तो नहीं जो हमें पता ही नहीं हम कर रहे हैं और उसकी वजह से हमारी एग क्वालिटी ख़राब होती जा रही है। Hello everyone, I am doctor Nikita Banerjee. मैं एक स्त्री रोग विशेषज्ञ हूँ, एक फर्टिलिटी एक्सपर्ट। मेरा एक अपना IVF centre है और अपने सेंटर पे हम डाइट को बहुत महत्व देते हैं, क्योंकि अब इतनी सारी स्टडीज़ हैं जो हमें बताती हैं कि अगर हमारी डाइट, हमारे खान पान में हम कुछ सुधार कर लें, कुछ चेंजेस कर लें, तो उससे हमारे प्रेगनेंसी के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। और आपके ट्रीटमेंट के, चाहे आप नेचुरली ट्राई कर रहे हो, चाहे आप IUI करा रहे हो, चाहे आप IVF करा रहे हो, सभी का सक्सेस रेट बढ़ जाता है। इस वीडियो के अंदर हम केवल egg quality नहीं, मतलब फीमेल के बारे में नहीं, हम मेल्स के बारे में भी बात करते हैं कि उनके शुक्राणु की जो क्वालिटी है वो कैसे इम्प्रूव करती है। तो इस वीडियो में मैं जो भी बताने जा रही हूँ वो दोनों ही पार्टनर्स के लिए एप्लीकेबल है, मेल या फीमेल। जो एग क्वालिटी ख़राब होती है ना, वो पार्ट ऑफ एजिंग होता है। तो ओवेरियन एजिंग जो होती है वो हमारी बॉडी की एजिंग से बहुत डिफरेंट होती है। पुराने ज़माने में कहते थे कि 30 की उम्र के पहले पहले आप शादी कर लो, क्योंकि उसके बाद अगर आप प्रेगनेंसी प्लान करते हो तो एग की क्वालिटी ख़राब हो जाती है, conceive करने में प्रॉब्लम होती है। बट आजकल ड्यू टू पोल्यूशन, लाइफस्टाइल या आप कुछ भी कह लो, ये सारी ही चेंजेस जो हैं वो बहुत पहले दिखाई देने लगते हैं। तो ओवरी जो होती है ना वो हमारी बहुत फास्ट एज करने लगती है। 25 साल की एज में भी ओवरी की जो एजिंग होती है वो इतनी फास्ट होती है कि उसका जो रिस्पॉन्स होता है वो 45 साल की एज जैसा होता है। तो एज होने को तो हम नहीं रोक सकते, बट वो कौन सी चीज़ है जो एज के साथ आती है जिसकी वजह से ओवरी का फंक्शन ख़राब हो सकता है, अगर हम वो जानें और उसको रिवर्स करने की कोशिश करें तो डेफिनेटली फ़र्क पड़ेगा। देखो, जब एज करते हैं ना, एज के साथ बॉडी के अंदर कुछ टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं, इसको कहते हैं ऑक्सीजन फ्री रेडिकल्स। जब ये शरीर के अंदर जमा होते हैं तो ना केवल ओवरी, बॉडी के जितने भी ऑर्गन्स हैं उन सभी का फंक्शन जो है ना वो कम हो जाता है। अब ऑक्सीजन फ्री रेडिकल्स को कट डाउन करने के लिए हम क्या देते हैं? Antioxidants, right. यही एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो आपके सभी फर्टिलिटी विटामिन्स और जो भी आप फर्टिलिटी की मेडिसिन्स लेते हो उसमें होते हैं। इसके बहुत अच्छे, बहुत स्ट्रॉन्ग नेचुरल सोर्सेज भी होते हैं। नेचर ने हमें बहुत अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स दिए हैं। अगर आप इसका सेवन करो तो आपकी एग क्वालिटी डेफिनेटली इम्प्रूव करती है। ये जो नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट्स हैं वो कौन से होते हैं? Vitamin C, vitamin E, vitamin D, folate और ओमेगा 3 फैटी एसिड्स। तो विटामिन सी कहाँ से मिलता है आपको? नींबू से, संतरे से, ये जो भी खट्टी चीज़ें होती हैं ना, इसके अलावा गुआवा, अमरूद से, तो इन चीज़ों को आप ज़्यादा लो। जो विटामिन ई होता है वो आपको मिलता है नट्स और सीड्स से। तो आपको क्या लेना है? बादाम, अखरोट, सीड्स जैसे कि sunflower seeds, flax seeds, chia seeds वगैरह। अगर आपको सिमिलर कंटेंट पे और वीडियोस चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कि आपको नेक्स्ट कौन सी वीडियो चाहिए। विटामिन डी जो है उसका एक अच्छा सोर्स हम सबको पता है, वो है सन, और सन एक्सपोजर आजकल की डेस्क जॉब में ना बहुत कम हो गया है।
इसलिए 10 से 3 बजे के बीच में आपको आधे घंटे की वॉक ज़रूरी है सन में, ताकि सनलाइट वाला जो विटामिन डी है वो आपको मिले। जो डाइट में सोर्स ऑफ विटामिन डी होता है वो एग योक, एग का जो येलो वाला पार्ट है वो, और फिश। फोलेट वो एक चीज़ है, वो एक विटामिन है जो सभी लोग ले रहे होते हैं जो प्रेगनेंसी के लिए प्लान करते हैं। फॉलिक एसिड, उसका जो नेचुरल सोर्स है वो है ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, तो हरी पत्तेदार सब्जियां, बथुआ, पालक वगैरह, ये सब कुछ। ओमेगा 3 फैटी एसिड्स, लोग ओमेगा 3 फैटी एसिड के सप्लीमेंट्स लेते हैं, जो मैं तो इतना एडवाइस नहीं करूँगी क्योंकि उसके अंदर ना फ़िश ऑयल, बेसिकली इसको फ़िश ऑयल सप्लीमेंट्स कहते हैं, और फ़िश ऑयल में थोड़ी बहुत मर्करी का कंटेंट ज़्यादा होने का रिस्क रहता है, इसीलिए अगर आपको ये लेना है तो इसका आप नेचुरल सोर्स ले सकते हो। जो इसका प्लांट सोर्स है वो अगेन नट्स और सीड्स है, जिसके अंदर आपके आते हैं walnuts, flax seeds, sunflower seeds, pumpkin seeds. तो ये natural plant source of omega 3 fatty acids हैं। अब देखो ये लिस्ट तो बहुत लंबी है, लेकिन आप प्रैक्टिकली देखो तो इतना मुश्किल नहीं है इसको करना। मॉर्निंग में कई लोग लेमन हनी ड्रिंक जो होते हैं, गर्म पानी में लेमन और हनी मिला के लेते हैं, वो आप ले सकते हो। अदरवाइज़ जो रोज़मर्रा में आप दाल चावल वगैरह लेते हो, उसमें एक कटोरी दाल के अंदर आप नींबू निचोड़ के वो ले सकते हो, तो वो एक अच्छा सोर्स ऑफ विटामिन सी आपको डेली मिलेगा। एक चीज़ क्या है कि जो विटामिन सी होता है, जैसे कि नींबू होता है, उसको पकाना नहीं है, तो पकती हुई सब्ज़ी में नींबू को नहीं डालना होता है। एक बार जब पक जाए या फिर आपकी कोई भी ठंडी चीज़ है उसके अंदर ऊपर से आप नींबू निचोड़ सकते हो, उससे उसका इफ़ेक्ट अच्छा रहता है और उसके न्यूट्रिएंट्स सारे मिल जाते हैं आपको। इसके अलावा पूरे दिन में आप एक बार एक फ्रूट का बोल लो, उसके अंदर ये सारे नट्स और सीड्स आप डाल सकते हो। सारे नट्स और सीड्स मिला के, चाहे flax seeds, chia seeds, sunflower seeds हो गए और बादाम हो गया, अखरोट हो गया, ये सब मिला के एक मुट्ठी से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, वो भी कोई मुश्किल नहीं है। तो आप रोज़ का अपना एक डाइट प्लान बना लो कि आपको एक नींबू निचोड़ के लेना है, एक मुट्ठी नट्स लेने हैं, एक बोल ऑफ फ्रूट्स लेना है, उसके अंदर ये सारे एंटीऑक्सीडेंट्स आपके कवर हो जाएंगे। इसके अलावा कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपकी एजिंग बढ़ा रही है, ओवेरियन एजिंग, और आपको पता भी नहीं है इसमें? क्योंकि अभी हम डाइट की बात करें, पहले हम डाइट की ही बात करते हैं, उसके बाद हम लाइफस्टाइल मेजर्स भी बताएंगे। जो डाइट होता है ना, उसके अंदर जो भी चीज़ आपकी बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ा रही है वो आपकी ओवरीज के अंदर उसकी एग की क्वालिटी ख़राब कर रही होगी। तो इन्फ्लेमेशन किस चीज़ से बढ़ती है? प्लास्टिक्स, जो हम आजकल प्लास्टिक यूज़ करते हैं ना, प्लास्टिक को गर्म भी कर देते हैं, वो नहीं यूज़ करना है। तो आपको खाने में, खाना गर्म करने में, माइक्रोवेव में प्लास्टिक नहीं यूज़ करना, इसकी बजाय ग्लास वेयर यूज़ करो। टेफ्लॉन कोटेड जो ग्लासेस होते हैं, मतलब टेफ्लॉन नॉन स्टिक पैन जो होता है, उसको नहीं यूज़ करना। जो आप नॉर्मल जो खाने के बर्तन है वो यूज़ कर सकते हो। नॉन स्टिक टेफ्लॉन कोटेड जो होता है ना, उसके अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो बॉडी में इन्फ्लेमेशन कराते हैं और एग की क्वालिटी ख़राब करते हैं। इसके अलावा इन्फ्लेमेशन किस चीज़ से होती है? शुगर से। तो चीनी आपको नहीं लेनी। अगर आप अगर आप इसको रिप्लेस कर सकते हो तो गुड़ से रिप्लेस कर लो। गुड़ एक अच्छा सोर्स ऑफ आयरन भी होता है। चीनी नहीं लेनी और रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स नहीं लेने। रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स जैसे कि मैदा नहीं लेना। तो ये जो सफ़ेद चीज़ें हैं ना, चीनी, मैदा, सॉल्ट, ये कम से कम लेना है, इसको अवॉइड करना है। इन सभी से इन्फ्लेमेशन भी बढ़ती है, ब्लोटिंग भी बढ़ती है और इससे कोई न्यूट्रिशन नहीं मिलता, ओवेरियन एजिंग भी बढ़ती है, egg quality भी ख़राब होती है। आपको नॉनवेज थोड़ा कम लेना है, रेड मीट तो बिल्कुल नहीं लेना। रेड मीट से भी बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन होती है। पुराने ज़माने में कैसे हमारी दादी नानी कहती थी ना कि ये जो मीट होता है ना, इससे गर्मी होती है, तो ये नहीं लेना। तो गर्मी का क्या मतलब है, इन्फ्लेमेशन होती है बॉडी में, तो ये आपको अवॉइड करना है। नॉनवेज आप ट्राई करो कम से कम लो। अगर आप नॉनवेज में सी फूड ले सकते हो तो सी फूड ले लो, अदरवाइज़ बाकी आपका नॉनवेज थोड़ा कम रहना चाहिए। अब आप ये बोलोगे कि अगर हम नॉनवेज कम लेंगे तो हमारी बॉडी में प्रोटीन कहाँ से आएगा? जो प्रोटीन है उसका वेज सोर्स भी हो सकता है, नॉन वेज सोर्स भी हो सकता है। कोशिश करो कि आपका मैक्सिमम प्रोटीन जो है वो वेज सोर्स से आए, ना कि नॉन वेज सोर्स से। और क्या चीज़ है जो इन्फ्लेमेशन कॉज करती है? Processed food. Processed food क्या होते हैं? जिसको हमें प्रोसेस करना पड़ा, जो नेचर में उगते नहीं है। जो उगते हैं वो तो क्या होता है, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, ये सब हमारे लिए अच्छे होते हैं। जो हमें बनाने पड़ते हैं बैठ के, जैसे केक, पेस्ट्री, पिज़्ज़ा, बर्गर वगैरह, वो सब हमको नहीं लेना है। तो प्रोसेस्ड फूड नहीं लेना है। अब फूड प्रोसेसिंग में एक और चीज़ आती है, लो फैट डेयरी। बहुत सारी ऐसी स्टडीज़ हैं जिसमें ये बताया गया है कि अगर आप फुल फैट होल मिल्क लो, जिसको आपने प्रोसेस नहीं किया है, होल मिल्क जो नॉर्मल होता है, अगर वो आप लो तो उससे आपका egg quality डिक्लाइन नहीं होती, नॉर्मल रहती है या बेटर हो जाती है। लेकिन वहीं अगर आपने मिल्क की प्रोसेसिंग की, आपको लग रहा है कि आपको फ़ैट कम लेना है और आप लो फैट डेयरी लेने लगो, तो लो फैट डेयरी की वजह से काफ़ी सारी प्रोसेसिंग होती है और उससे आपके बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ जाती है। तो आपको लो फैट डेयरी नहीं लेनी, फुल फैट डेयरी ले सकते हो। इसके अलावा अगर आपका वेट ज़्यादा है तो ओवर वेट होने की वजह से भी बॉडी के अंदर जो ये फ्री रेडिकल्स हैं ये बढ़ जाते हैं, टॉक्सिन्स बढ़ जाते हैं, इन्फ्लेमेशन बढ़ जाती है, डिफरेंट तरह की बीमारियां बढ़ जाती हैं। तो अगर आपका वेट ज़्यादा है तो आपको वेट लूज़ करना है। अगर आपको शुगर है, डायबिटीज़ है, तो आपको अपना शुगर कंट्रोल करना है, क्योंकि अगर आपका शुगर कंट्रोल नहीं है तो एक तो आपकी ओवेरियन एजिंग जल्दी होगी, ऊपर से आप फिट भी नहीं हो प्रेगनेंसी के लिए। अगर हम मेल्स की बात करें तो अगर शुगर ख़राब है तो इसके अंदर उनके शुक्राणु की क्वालिटी भी ख़राब हो जाती है। इसके अलावा अल्कोहल और स्मोकिंग का बहुत ख़राब इम्पैक्ट होता है। जो भी स्मोक करते हैं, मेल हो या फीमेल हो, दोनों के ही जो एग्स होते हैं वो कम हो जाते हैं, नंबर भी, क्वालिटी भी। इसके अलावा अंदर डीएनए डैमेज हो जाता है स्मोकिंग की वजह से, तो उसमें प्रेगनेंसी भी नहीं आ पाती। तो अगर प्रेगनेंसी आ भी जाती है तो मिसकैरेज का रिस्क रहता है। रोज़ 7 से 8 घंटे की स्लीप आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सोना ज़रूरी है to maintain your good reproductive health.
देखो, जब हम सोते हैं ना तो बहुत सारे ऐसे अच्छे हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, जैसे कि ग्रोथ हार्मोन हो गया, मेलाटोनिन हो गया। और आपको पता है IVF में कभी कभार ना ग्रोथ हार्मोन इतना महंगा हार्मोन होता है, ये यूज़ किया जाता है जिन लोगों की एग क्वालिटी पुअर है। आप सोचो बस आपको सोना है और इससे आपके ये हार्मोन्स जो हैं ये अपने आप बन जाएंगे। तो स्लीप आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आपको स्ट्रेस नहीं लेना। अब देखो, ये ना बोलना बहुत आसान है कि स्ट्रेस नहीं लेना, ठीक है स्ट्रेस नहीं लेंगे, बट ऐसे तो नहीं ना होता, इतना ईजी नहीं होता। I know life में बहुत स्ट्रेस है, आधे से ज़्यादा स्ट्रेस तो ये प्रेगनेंसी का ही है, बट आपको इसको सॉल्व करने का ना तरीका ढूंढना पड़ेगा। तो आपको स्ट्रेस को रिलीज़ करने के लिए बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं वो जो आप कर सकते हो, वो मैं अभी बताऊंगी। एक्चुअली स्ट्रेस में प्रॉब्लम क्या होती है ना कि स्ट्रेस आपको फ्लाइट एंड फ्राइट रिस्पॉन्स देता है। इसमें क्या होता है कि बॉडी को लगता है कि बाहर कोई बहुत प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है जिससे हमें इस फीमेल को बचाना है, तो इस टाइम पे तो इसको प्रेगनेंसी नहीं दे सकते, अभी बाहर की जो प्रॉब्लम है उससे तो डील कर लें। तो ये नेचर का एक तरीका है आपको प्रोटेक्ट करने के लिए। स्ट्रेस में क्या होता है, आपका कॉर्टिसोल रिलीज़ होता है, इसकी वजह से आपको प्रेगनेंसी नहीं आ पाती। कई लोगों को तो इतना स्ट्रेस होता है कि उनके पीरियड्स भी डिले हो जाते हैं। अब इस स्ट्रेस को रिलीज़ करने के लिए सबसे पहली चीज़ तो ये है, क्या होगा क्या नहीं होगा उससे आप डिटैच हो जाओ। अगर आप कोई ट्रीटमेंट ले रहे हो, मैं अपने पेशेंट्स को बोलती हूँ कि जो चीज़ आपके कंट्रोल में है वो आप करो, जो आपके कंट्रोल में नहीं है उसके बारे में सोच सोच के आप स्ट्रेस मत लो। आपके कंट्रोल में क्या है, अपनी डाइट का ध्यान रखना, जो आपको मेडिसिन दी गई है उसको टाइम पे ले लेना, पॉजिटिव रिजल्ट आएगा या नहीं, इसका रिजल्ट हमारा कैसा रहेगा, मेरे एग्स बनेंगे या नहीं, ये सोचने से कुछ नहीं होगा। अब I can understand आपका दिमाग उधर ही जाएगा, तो उसके लिए स्ट्रेस रिलीज़ करने की कुछ टेक्निक्स होती हैं, जैसे कि मेडिटेशन, जैसे कि योगा, एक्यूपंक्चर या फिर 30 मिनट की वॉक इन साइलेंस। इन सब में से कोई ना कोई एक चीज़ आपको पक्का करनी है। तो रोज़ आपको आधा घंटा या तो मेडिटेट करना है। इनिशियली आपको नहीं आएगा मेडिटेट करना, उसके बाद धीरे धीरे करके आप एडजस्ट हो जाओगे, आपको आ जाएगा। उसमें आपको ब्रीदिंग के ऊपर फोकस करना होता है। बहुत सारी मेडिटेशन की ऐप्स भी होती हैं, आप उसको भी देख सकते हो। या फिर आप योगा करो, ठीक है, आधा घंटा, आधे घंटे की वॉक आप कर सकते हो, उसके अंदर अनइंटरप्टेड, कोई इधर उधर का कुछ सुनना नहीं है, आधे घंटे का पार्क में वॉक कर लो। Actually it creates a lot of difference. So अगर हम हेल्दी डाइट रखें, एक्सरसाइज करें, जिससे हमारा जो स्ट्रेस हार्मोन्स होते हैं वो कम होते हैं, एंडोर्फिन्स, हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होते हैं, तो डाइट हो गया, एक्सरसाइज हो गई, हाइड्रेशन, 2.5 से 3 लीटर पानी रोज़ पिए ताकि ये जो टॉक्सिन्स हमारे हैं ये सारे वॉश आउट हो जाएं। इसके अलावा स्लीप हमारी प्रॉपर हो, तो इन्हीं कुछ चीज़ों की वजह से हमारी एग क्वालिटी काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो सकती है और हमारे जो फर्टिलिटी के सक्सेस रेट है वो बहुत अच्छा हो सकता है। मेरे जितने भी पेशेंट्स हैं उनकी चलो मेडिसिन तो एक तरफ चल रही होती है, बाकी मैं बैठ के उनसे बात करती हूँ, उनकी प्रॉब्लम्स जो होती हैं जिस लेवल पर हम लोग उसको सॉल्व कर सकते हैं वो हम डिस्कस करते हैं, उनको रिलैक्सेशन टेक्निक्स बताते हैं। एक बहुत ही हैप्पी और वेलकमिंग एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं और इतना फ़र्क पड़ता है जब पेशेंट्स पहली बार आते हैं मेरे पास और उसके बाद कुछ टाइम बाद जब वो conceive कर जाते हैं, सभी चीज़ों में चेंजेस होते हैं और ये सारे पॉजिटिव चेंजेस होते हैं। ये सभी चीज़ें ना केवल आपकी egg quality improve करने के लिए है बट आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए भी इम्पॉर्टेंट है और आपको प्रेगनेंसी के लिए ओवरऑल फिट करती हैं।